बहुमुखी प्रतिभा के धनी दिग्गज अभिनेता और सिंगर Kishore Kumar के बारे में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसे न पता हो। अपनी जबरदस्त गायकी और अनोखी कॉमिक टाइमिंग से उन्होंने फैंस के दिलों में एक अलग जगह बनाई है। Kishore Kumar अपनी सिंगिंग को लेकर तो Bollywood में मशहूर थे ही, लेकिन इसके साथ ही वो अपने चंचल स्वभाव से भी हर किसी का मन मोह लेते हैं। हालांकि एक्टर अशोक कुमार के भाई होने के बावजूद भी उन्हें हिंदी सिनेमा में अपनी जगह बनाने के लिए खूब पापड़ बेलने पड़े। आज हम उनकी डेथ एनिवर्सरी पर आपको उनकी जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे दिलचस्प और अनसुने किस्से बताने जा रहे हैं जिसके बारे में शायद आप भी जानते हो या ना भी जानते हो। Bollywood में सफलता पाते ही हर एक्टर और सिंगर खुद के लिए एक आलीशान घर बनवाना चाहता है। Kishore Kumar भी उन्हीं में से एक थे। हालांकि Kishore Kumar का सपनों का आशियाना दूसरों से काफी अलग था। रिपोर्ट्स की माने तो Kishore Kumar ने एक बार अपने घर में आर्किटेक्चर को बुलाया और उन्हें कहा कि वो ऐसा घर चाहते हैं जहां बस हर कमरे में पानी हो, यहां तक कि उनका बेडरूम भी। इतना ही नहीं, सिंगर की तो यह भी ख्वाहिश थी कि उनके बेडरूम में एक नाव हो जिसमें वो बैठकर डाइनिंग हॉल तक जा सके। हालांकि उनका यह सपना कभी साकार नहीं हो पाया। सुपरस्टार राजेश खन्ना और Kishore Kumar आपस में काफी अच्छे दोस्त थे। दोनों ने साथ में उन्नीस सौ छिहत्तर में आई फिल्म महबूबा में काम किया था। इस फिल्म का गाना मेरे नैना सावन भादो काफी बड़ा हिट हुआ था। लेकिन यह बात शायद कम ही लोग जानते होंगे कि इस गाने को पहले मोहम्मद रफी गाने वाले थे, लेकिन राजेश खन्ना ने प्रोड्यूसर से यह गाना Kishore Kumar से गवाने के लिए कहा। इसके लिए उन्होंने लगभग एक महीने तक अपने प्रोड्यूसर को मनाया था। बाद में यह गाना एक बहुत बड़ा हिट साबित हुआ। एक बार Kishore Kumar निर्माता निर्देशक बी आर चोपड़ा के पास काम मांगने गए थे, लेकिन उन्हें काम देने के लिए बी आर चोपड़ा ने उनके सामने कुछ शर्तें रखी जिसे उन्होंने मानने से साफ इनकार कर दिया। इसके बाद जब Kishore Kumar बड़े सिंगर बन गए तो उन्होंने बी आर चोपड़ा की फिल्म में गाना गाने के लिए एक शर्त रखी। उन्होंने उनसे कहा कि धोती पहनकर पान खाते हुए टेबल पर खड़े होकर उन्हें गाना गाने के लिए विनती करनी पड़ेगी। Kishore Kumar उस सदी के ऐसे सिंगर थे जो मेल और फीमेल दोनों ही आवाज में गाना गाते थे। उन्नीस सौ बासठ में रिलीज हुई फिल्म हाफ टिकट में उन्होंने आके सीधे लगी दिल पे जैसी गाने में उसका मेल और फीमेल वर्जन दोनों गाया था। दरअसल ये गाना वो लता मंगेशकर के साथ गाने वाले थे, लेकिन लता मंगेशकर किसी कारणवश रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई, जिसके बाद उन्होंने अकेले ही इस गाने को गाया। दिग्गज सिंगर लता मंगेशकर को Kishore Kumar काफी मानते थे। जब भी वो लता मंगेशकर के साथ कोई गाना गाते थे तो प्रोड्यूसर उनकी फीस के बारे में पूछा करते। ऐसा कहा जाता है कि किशोर दा प्रोड्यूसर से हमेशा ये कहते थे कि रिकॉर्डिंग के लिए जितना पैसा दिया गया है मेकर्स उन्हें उससे एक रुपया कम दे। ऐसा कहा जाता है कि किशोर दा अगर किसी से बदला लेने पर उतारू हो जाते तो वो किसी की भी नहीं सुनते थे। फिल्म प्यार किए जा में महमूद ने Kishore Kumar से ज्यादा पैसे लिए थे, बस यही बात उन्हें बिल्कुल रास नहीं आई। फिल्म पड़ोसन में डबल पैसा लेकर उन्होंने महमूद से अपना बदला लिया। Kishore Kumar भले ही फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा थे, लेकिन वो खुद को Bollywood की पार्टीज और चकाचौंध से दूर रखना ही पसंद करते थे, लेकिन उन्हें खंडवा मध्य प्रदेश की दूध जलेबी बहुत पसंद थी। वो हमेशा ये कहा करते थे कि जब वो फिल्मों से संन्यास लेंगे तो खंडवा में जाकर ही बस जाएंगे। उनकी इच्छा अनुसार उनका अंतिम संस्कार भी खंडवा में ही किया गया था। Kishore Kumar और मधुबाला के प्यार की कहानी बहुत ही दिलचस्प है। मधुबाला ने काफी कम उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया था, लेकिन उनकी अंतिम सांस तक Kishore Kumar ने उनका हाथ और साथ दोनों ही नहीं छोड़ा। Kishore Kumar ने एक इंटरव्यू में खुद इस बात का खुलासा किया था कि जब मधुबाला बीमार थी तो वो बेड पर लेटे लेटे काफी परेशान हो जाती थी और मैं उन्हें हमेशा हंसाने और खुश रखने की कोशिश करता था। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।